Hello guys, good morning and welcome to my channel Online Study Era. मैं आप सभी का मेरे स्टडी चैनल पे तहे दिल स्वागत करता हूँ। जैसा कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो बिहार बोर्ड क्लास ट्वेल्थ में आने वाले तो 2021 की जो एग्ज़ाम्स हैं उसके लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। आप सभी लोग जान रहे होंगे कि हमारे जो बदलते पैटर्न के अनुसार जो है 50% क्वेश्चंस हमारे ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं इन दिनों, जिसमें 50% में भी 25% आपके बुक के क्वेश्चंस होते हैं और 25% आपके ग्रामर के क्वेश्चन होते हैं। जिसमें आप यदि बुक का क्वेश्चन जो भी 25% जो बुक की क्वेश्चंस आती है वह आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप मेरे इसी चैनल पे मैंने आपके इससे पहले ही 4-5 लेसन्स कंप्लीट करवा रखा है, आप उसके ऑब्जेक्टिव वाले वीडियो को ज़रूर देखें और उस वीडियो को आपने यदि एक बार देख लिया तो आपको वह हर एक क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी, आपको फिर से दोबारा कहीं और पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आपके लिए जो कुछ यहाँ पे मैंने क्वेश्चंस लेके आया, उस क्वेश्चंस को हम लोग करते हैं और आप लोग भी ध्यान से हर एक रूल को आप लोग भी नोट करें अपने नोटबुक में। Let's start our classes. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, he dash an answer at this time. वह इस समय क्या कर रहे हैं, एक आंसर लिख रहे हैं। हमें अब देखना है, सबसे पहले कुछ बातें को आप ज़रूर ध्यान रखें। पहले तो हमें सब्जेक्ट को चेक करना है कि सब्जेक्ट हमारा क्या लिखा गया है। सब्जेक्ट हमारा ही लिखा गया है, ही जो कि है सिंगुलर, तो हम सिंगुलर के साथ सिंगुलर verb भी यूज़ करते हैं। तो सिंगुलर verb यहाँ पे कौन-कौन सा है, पहले सबसे पहले इस चीज़ों को देख लें। राइट्स, बिल्कुल राइट्स सिंगुलर है। इज़ ही के साथ इज़ भी लग सकती है, ही के साथ हैज़ भी हम लगा सकते हैं और ही के साथ हम रॉट verb की सेकेंड फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। तो ही के साथ पहले आप एक दो चीज़ें का ध्यान रखें, जैसे जब नाउन में आप हम सभी लोग जब एस या ई एस ऐड कर देते हैं तो वह नाउन प्लूरल की तरह यूज़ होता है। लेकिन याद रखना आपको दूसरी बात बातें यहाँ पे, जब verb में आप एस या ई एस ऐड कर देते हैं तो वह verb सिंगुलर की तरह यूज़ होता है। तो यहाँ पे जो है ही के साथ हम राइट का यूज़ बिल्कुल नहीं कर सकते। राइट्स हो सकता है, is writing भी हो सकता है, हैज़ रिटन भी हो सकता है, रॉट भी हो सकता है। अब यहाँ पे चारों ऑप्शन सही लग रहे हैं। अब आप सेंटेंस को आगे पढ़िए तब आप इसे क्लेरिफाई कर सकते हैं कि कौन सी ऑप्शन ज़्यादा सटीक होगी। He dash an answer at this time, यहाँ पे एक वर्ड लिखी गई at this time. At this time का मतलब होता है अभी, अभी वह प्रश्न का उत्तर लिख रहे हैं। एट this time एक ऐसा वर्ड है जो आपको बता रहा है कि कोई काम जो है उसमें कॉन्टिन्यूटी है, वह काम अभी जारी है, वह काम चल रहा है। तो जब भी इस तरह का वर्ड आपको दिख जाए at this time, at present, at moment, Nowadays, now, ये सब कुछ वर्ड दिख, दिख जाते हैं तो आपको हमेशा कॉन्टिन्यूअस को फॉलो करना है। कॉन्टिन्यूअस हम कैसे बनाते हैं, तो कॉन्टिन्यूअस को बनाने के लिए सर हम verb में I N G लगा देते हैं, और जब भी verb में I N G लगती है तो उसके पहले हम हेल्पिंग verb बिल्कुल लगाना ना भूलें। तो यहाँ भी जो है हम यहाँ पे यूज़ करेंगे verb में I N G वाली वर्ड, और यहाँ पे हमारे ऑप्शन नंबर टू है he is writing an answer at this time, वह इस समय एक आंसर लिख रहे हैं। आप यहाँ पे ये वर्ड्स को अपनी नोटबुक में नोट कर ले, आपको इन वर्ड्स के अलावा कोई एग्जाम्स में दूसरे वर्ड्स नहीं आएंगे यदि कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस बनेगा, जो कि है at present, at this moment, at this time, now, these days या now days. ये वर्ड्स आपको दिख जाएंगे तो आप बिल्कुल verb में I N G लगाकर आप सेंटेंस को सही कर पाएंगे। Next question number two, the boys dash football in the field at present. फिर दिख रहा आपको एट प्रेजेंट दिख गया। आप एट प्रेजेंट देख ले, बिल्कुल आपको ध्यान रख लेना है, मतलब कॉन्टिन्यूटी को फॉलो करा, मतलब लड़का अभी खेल रहा है फुटबॉल मैदान में, एट प्रेजेंट लग गया। तो हमें सर बिल्कुल यहाँ पे I N G वाले ऑप्शन हमें यहाँ पे दिख रही है, बॉयज़ प्लूरल है, प्लूरल के साथ हम आर का यूज़ करेंगे। अगर यहाँ पे इज़ लगा होता तो हमारी ऑप्शन बिल्कुल ये गलत हो जाती। सो हमारे यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगी, the boys are playing football in the field at present. Next question number three, we dash running tomorrow, हम लोग कल दौड़ेंगे। टुमारो, टुमारो का मतलब होता है आने वाला कल, जो हमें इंडिकेट करता है फ्यूचर की बातों को। यहाँ पे ये फ्यूचर, ऐसे पहले कुछ वर्ड्स यहाँ पे पहले हम ऑप्शंस को देख लेते हैं, क्या ऑप्शंस हमारे कह रहे हैं। ऑप्शन में जैसे कि हमारा दिया हुआ वर, वर जो हमारा यूज़ करते हैं हम लोग पास्ट को इंडिकेट करने के लिए। टुमारो का मतलब होता है आने वाला कल, और वर वाज वर का यूज़ कब करते हैं, बीते हुए कल के लिए, मतलब ये हमारा ऑप्शन ही कट जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है शैल और विल. ध्यान रखेंगे शैल और विल जो है एक मॉडल्स है, और मॉडल्स के बाद हमेशा और हमेशा हम verb की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ करते हैं। बट यहाँ पे देखेंगे रन में I N G लगी हुई है, मतलब ये जो है हमारी कॉन्टिन्यूटी को बता रहा है, और जब भी इस तरह की कॉन्टिन्यूटी बताए तो फ्यूचर में हम ले जाने के लिए हम लोग यहाँ पे बी verb यूज़ कर लेते हैं, we shall be. और यहाँ पे शैल एक मॉडल्स है, और मॉडल्स के बाद हमारी बी जो है ऑलरेडी verb की फर्स्ट फॉर्म है, जो कि हमारे इस क्वेश्चन में सटीक हो जाएगी, we shall be running tomorrow. Next question number four, a lot of energy dash wasted on finding the treasure. बहुत सारा एनर्जी, बहुत सारी ऊर्जा क्या हो गई, वेस्ट हो गई, नष्ट हो गई, खराब हो गई, किस चीज़ में, तो खजाने को ढूंढने में। अब यहाँ पे क्या लगेगा, कैन लगा सकते हैं क्या, a lot of energy can wasted, बहुत सारी ऊर्जा बर्बाद हो सकती है, नहीं, यहाँ पे वेस्टेड ऑलरेडी जो है मैंने आपको बता दिया, कैन आ जाए, विल आ जाए, इसके बाद हम verb की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। वेस्टेड ये तो ऑलरेडी सेकेंड फॉर्म में लिखा गया, मतलब हमारा कैन और विल ऑप्शन ही गलत हो गया। अब बात आती है वॉज या आर में से हम कौन सा यूज़ करेंगे। अब देखेंगे ये सेंटेंस जो है आपकी पैसिव वॉइस में लिखी गई है। पैसिव वॉइस जिसमें सब्जेक्ट के ऊपर जब काम होता है, आप देखेंगे सेंटेंस में लिखा गया अ लॉट ऑफ एनर्जी, बहुत सारी ऊर्जा जो है क्या हो गई, समाप्त हो गई। तो क्या समाप्त हो रही, ऊर्जा समाप्त हो रही। और जब सब्जेक्ट के ऊपर कोई काम होता है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, जब सब्जेक्ट के ऊपर काम होता है तो वह सेंटेंस पैसिव की तरह वर्क करता है। यहाँ पे जैसे कि हम बोलते हैं he is writing a letter, वह एक पत्र लिख रहा है, मतलब यहाँ पे ही काम कर रहा है। लेकिन मैं बोलता हूँ a letter is being written, मतलब a letter is being written by him, तो मतलब एक पत्र लिखा जा रहा है उसके द्वारा, मतलब काम किसके ऊपर हो रहा है, अ लेटर के ऊपर, सब्जेक्ट के ऊपर। तो जब भी सब्जेक्ट के ऊपर कोई काम हो, अ लॉट ऑफ एनर्जी, ऊर्जा बर्बाद हो गई, क्या चीज़, ट्रेजर को ढूँढने में, मतलब सब्जेक्ट के ऊपर वर्क हो रही है, जिस वजह से जो ये सेंटेंस पैसिव में जा रहे हैं। तो सर वॉज होगा या आर होगा, कैन और विल तो ऑटोमेटिकली गलत हो गया, आप समझ रहे हो, क्योंकि इसके बाद verb की फर्स्ट फॉर्म आनी चाहिए थी, इस वजह से ये रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे लॉट ऑफ एनर्जी यह एक ग्रुप है जिसकी वजह से आर प्लूरल है और वाज हमारी सिंगुलर है। तो यहाँ पे कोई हमें प्लूरल ऐसी कोई बातें नहीं बता रहा जिससे हमें लगे कि हाँ ये प्लूरल है, जिस वजह से हमारे यहाँ पे आर भी रॉन्ग हो जाएगी। यहाँ पे हमारा सही ऑप्शन वॉज बन जाएगा। और lot of energy was wasted on finding the treasure, मतलब यहाँ पे वॉज हमारा सही हो जाएगा। I hope समझ पा रहे होंगे। Question number five, drivers dash drive over the speed limit. Drivers को स्पीड लिमिट के ऊपर ड्राइव करना चाहिए, शुड का मतलब होता है चाहिए, कैन कर सकते हैं, मस्ट नॉट नहीं करना चाहिए, या मस्ट अवश्य करना चाहिए। तो ड्राइवर्स को क्या नहीं करना चाहिए, स्पीड लिमिट के ऊपर गाड़ी को ड्राइव नहीं करना चाहिए, और नहीं करना चाहिए हमारा ऑप्शन नंबर थ्री जो है हमें सेंस दे रहा है, इसी वजह से हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री सही हो जाएगा। Next question number six, he dash video games, वह वीडियो गेम्स खेलता है। ही हैड प्लेइंग, ध्यान रखेंगे हैड के बाद हम verb की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, हैज़ हैव और हैड के बाद हम verb की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। हमारा ये ऑप्शन गलत लिखा गया। ही एम प्लेइंग, ही के साथ साथ हम एम नहीं लगाते हैं। ही इज़ प्लेइंग हो सकता है, ही वर प्लेइंग गलत हो जाएगा क्योंकि ही सिंगुलर है, he was ले सकता है अपने साथ, बट ही ही अपने साथ वॉज ले सकता है, वर नहीं लेगा, जिस वजह से हमारा यहाँ भी ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। He is playing video games. Next question number seven, ही प्रॉमिस्ड, उसने वादा किया, डैट ही डैश हार्ड, कि वह बहुत कठिन मेहनत करेगा। अब यहाँ पे प्रॉमिस्ड सब्जेक्ट ही हो गया, ही के साथ प्रॉमिस्ड verb की सेकेंड फॉर्म लिखी गई है। अब ध्यान रखिएगा पूरी इंग्लिश में, यदि एक सेंटेंस में पास्ट की कोई verb आ गई है, मतलब वह बीते हुए बातों को बता रही है, तो अगले जो सेंटेंस में verb आएंगे वह भी सब पास्ट के ही verb आएंगे, वह प्रेजेंट या फ्यूचर के verb नहीं आएंगे। तो he promise that he will work hard, नहीं सर, मैंने आपको बताया ये तो पास्ट के हैं और विल तो फ्यूचर की है, इस वजह से ये रॉन्ग हो गया हमारा। He can work hard, sir ये मॉडल से ये भी काम नहीं करेगा। ही वुड वर्क हार्ड हो सकता है। ही हैज़ वर्क, हैज़ के साथ सर वर्क नहीं लगेगी, हैज़ के साथ वर्कड लगनी चाहिए। तो हमारा यहाँ पे सही कौन सा होगा, यहाँ पे बिल्कुल वुड वर्क हार्ड होगा। वुड किसकी पास्ट है सर, वुड will की पास्ट है। He promise that he would work hard. I hope ये भी क्वेश्चन आप समझ पा रहे होंगे। Next question number eight, the price of mangoes dash gone up. आमों के दाम क्या हो गए, बढ़ गए, चढ़ गए, ज़्यादा हो गए हैं। अब देखेंगे यहाँ पे गोन, गोन verb की कौन सी फॉर्म होती है, ये आपको याद हो तो गो, वेंट, गोन। गोन जो है हमारी verb की थर्ड फॉर्म होती है। क्या वॉज होगा, हैव होगा, हैज़ होगा या वर होगा। आप सभी लोग अब तो ज़्यादातर बातें समझ पा रहे होंगे कि verb की थर्ड फॉर्म जो है हम यूज़ करते हैं हैज़ और हैव के साथ। मतलब यहाँ पे या तो हैज़ आएगा ना तो हैव आएगा, वॉज और वर तो बिल्कुल यहाँ पे कोई इसकी काम ही नहीं है। अब समझेंगे कि द प्राइस ऑफ मैंगोज, मैंने आपको Subject Verb Agreement के रूल में बताया था, यदि कोई दो नाउन ऑफ से जुड़ जाती है तो हम जो verb यूज़ करते हैं वह फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, प्राइस, प्राइस सिंगुलर नाउन है, जिस वजह से हम यहाँ पे सिंगुलर verb हैज़ का यूज़ करेंगे। द प्राइस ऑफ मैंगोज, दाम, दाम बढ़ रहे हैं आम के, आमे नहीं बढ़ रही, यहाँ पे क्या बढ़ रही है, आमों के दाम, आम की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे आमों की दाम बढ़ रहे, तो दाम क्या है, एक सिंगुलर नाउन है और सिंगुलर नाउन होने की वजह से यहाँ पे सिंगुलर verb हम हैज़ का यूज़ करेंगे। Next question number nine, listen सुनो, Radha dash the guitar, Radha guitar बजा रही है। Radha will playing the guitar, हो सकता है, नहीं सर, आपने अभी तुरंत रूल बताया विल के बाद verb की फर्स्ट फॉर्म लगती है, आपने ऑप्शन ही गलत लिखा है। Radha had played the guitar, sir हो सकता है, वैसे भी तो हम हैड के साथ verb की थर्ड फॉर्म लगेगी भी। राधा इज प्लेइंग गिटार, बहुत अच्छी है। राधा आर प्लेइंग गिटार, सही तो बिल्कुल गलत लिख दिया, तो यहाँ पे सही हमारा क्या हो जाएगा, Radha had played the guitar, क्या हो सकता है, या Radha is playing the guitar. तो आप ध्यान रखेंगे जब तक हम इस सेंटेंस में पूरी तरह से कि ऐसे लिसन, लिसन लगने की वजह से आपको वो रूल हटा दीजिए। जब यहाँ पे नेक्स्ट रूल समझिएगा, लिसन लगने से मतलब सुनो, सुनो मतलब क्या, मैं अभी की बात कर रहा हूँ ना, अभी सुनो, क्या मैं अभी बताऊंगा कि अभी सुनो कि राधा गिटार बजाती, नहीं, मैं आपको अभी एट प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ, जिस वजह से हमारा यहाँ पे जो सही आंसर बनेगा वह बनेगा C, listen Radha is playing the guitar. Next question number ten, when the sun is shining we usually dash for swimming. जब भी सूर्य चमकते हैं हम लोग जाते हैं प्रायः क्या करने को, तैरने को। क्या we went, we usually went for swimming, या we going, या we to go, या we go. अब यहाँ पे आपको अगला रूल जो समझने के लिए जो है मैं आपको कुछ वर्ड्स पहले बताना चाहता हूँ। यहाँ पे कुछ वर्ड्स ऐसे दिए हुए हैं, हैबिचुअल एक्शन मतलब जो हमारी कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हमें हमारी आदतों को बताते हैं, जैसे always, never, seldom, rarely, usually, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमारे आदतों को बताते हैं। और आदत बताने वाले शब्द हमेशा सिंपल प्रेजेंट Tense में बनते हैं। और सिंपल प्रेजेंट Tense सर कैसे बनते हैं, तो इसे सिंपल प्रेजेंट बनाने के लिए हम हमेशा या तो verb की फर्स्ट फॉर्म ना तो verb की हम फिफ्थ फॉर्म ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हमें देख रहा हूँ वी, वी लगने की वजह से जो है हम इस सेंटेंस में वी लगने की वजह से हम यहाँ पे प्लूरल verb यूज़ करेंगे और वी के साथ हम यहाँ पे गो का यूज़ करेंगे। When the sun is shining, जब भी सूर्य चमकते हैं, we usually हम लोग प्रायः जाते हैं, तो गो फॉर स्विमिंग हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, यहाँ पे आपको वर्ड्स दिए हुए हैं, आप छुप रहे होंगे देख लेंगे। After, sometimes, daily, every day, every week, ये सारे कुछ वर्ड्स हैं जो आप एक मिनट में इसे हटा दे रहा हूँ। ये कुछ वर्ड्स हैं जिसे आपको ध्यान रखना है, यही सारे वर्ड्स आपको देख करके टिक करना है सेंटेंस में। नेक्स्ट है I dash speak Spanish, मैं क्या कर सकता हूँ, स्पेनिश बोल सकता हूँ। अब देखते हो ऑप्शन में क्या है, I does not. Sir I के साथ डज कभी नहीं लगती है, आई अगर लगाती है अपने साथ कोई हेल्पिंग verb तो आई अपने साथ डू लगाती है, आई के साथ do not हो सकता है। I have not speak Spanish, नहीं, हैव का यूज़ हम लोग verb की थर्ड फॉर्म के साथ करते हैं, यहाँ पे तो वैसी कोई बात ही नहीं है। I am not speak, बिल्कुल नहीं सर, सही बन ही नहीं रही है। I am not, मैं नहीं हूँ स्पेनिश बोलने वाला, ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा। तो हमारे यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा I do not speak Spanish, मैं स्पेनिश नहीं बोलता हूँ। प्रेजेंट Tense की बात हो रही है और प्रेजेंट Tense में हमें जब भी नेगेटिव सेंटेंस बताना हो तो हम लोग वहाँ पे डू और डज का यूज़ कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, I am dash my bed, मैं क्या कर रहा हूँ, अपने बेड को लगा रहा हूँ। यहाँ पे मेक लिखा ऑप्शन मतलब बनाना नहीं होता, मतलब बेड को लगा रहे हैं। तो I am make my bed, am क्या है, एम सर एक हेल्पिंग verb है, और हेल्पिंग verb के बाद is am are was were, आपको वर्ड याद रखने हैं हेल्पिंग verb में, is am are was were यदि आपको दिख जाते हैं तो उसके बाद हमेशा हम I N G वाली ही verb का यूज़ करेंगे। तो इसी वजह से हम यहाँ पे I am making my bed हमारा सही हो जाएगा। I am was making तो होगा नहीं क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एक verb हेल्पिंग verb लगी पड़ी हुई है। Next question number thirteen, John dash in hospital for two weeks. John hospital में दो वीक से है, दो सप्ताह से। पूरी इंग्लिश में ध्यान रखेंगे, यदि आपको किसी सेंटेंस में सिंस या फोर दिख जाए, ये दो वर्ड याद रखेंगे, सिंस या फोर दिख जाए तो आप हमेशा उस सेंटेंस को प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस Tense में बनाते हैं। अब बात आती है सर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस, यहाँ पे फोर दिख रहा है ना, उसी तरह से आपको कहीं पे सिंस भी दिख सकता है। तो उस सेंटेंस में जो है हम यूज़ करते हैं हैज़ या तो have plus been plus verb में verb की फोर्थ फॉर्म, मतलब verb में I N G. तो जॉन सिंगुलर है, जॉन के साथ हम यहाँ पे हैज़ यूज़ करेंगे। John has been lying in hospital for two weeks. John दो सप्ताह से हॉस्पिटल में लेटा हुआ है। मतलब इस Tense का हम यूज़ तब करते हैं जब कोई काम पास्ट में हुआ है, पहले से हो रहा है, अभी भी चल रहा है और आस्था आगे तक चलेगा, तो इस तरह के सेंटेंस को हम लोग कॉन्टिन्यूअस में इस तरह से हम यूज़ करते हैं। Next question, the man was dash by a dog. यहाँ पर आपको दिख रहा है बाय, जब भी दिख जाए आपको किसी सेंटेंस में बाय, मतलब समझिएगा ये सेंटेंस जो लिखी गई है वह लिखी गई है पैसिव वॉइस में। और पूरी इंग्लिश में ध्यान रखेंगे, जब भी पैसिव में कोई सेंटेंस लिखी जाती है तो उसमें हमेशा verb की थर्ड फॉर्म ही लगती है, चाहे हेल्पिंग verb कुछ भी हो, ध्यान रखना है उसमें हमेशा verb की थर्ड फॉर्म ही लिखेंगे। अब आपको ये नहीं याद रखना है कि अभी मैंने जस्ट बताया कि is am are was were के साथ हम verb में I N G लगाते हैं, यदि आप वो गलती कर देते हैं तो ये बिल्कुल आपकी गलत हो जाएगी। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पे बाय लग करके यह सेंटेंस पैसिव में चली गई है, जिस वजह से हम यहाँ पे थर्ड फॉर्म यूज़ करना होगा और थर्ड फॉर्म हमारा यहाँ पे the man was beaten by a dog सही हो जाएगा। I hope समझ पा रहे होंगे। Next question number fifteen, either of the two dash acceptable, दोनों में से कोई एक क्या है, स्वीकार करने योग्य है। आप इस रूल को भी Subject verb Agreement में आपने पढ़ा होगा, यदि आपने नहीं पढ़ा है तो आप मेरे इस कमेंट सेक्शन में, इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाके देखिए, उस मैंने Subject verb Agreement का लिंक लगा हुआ है, आप उस पर जाके एक बार वीडियो को ज़रूर देखें। तो ईच एवरी आइदर नाइदर यदि आपको दिख जाते हैं तो उसके बाद हमेशा हम सिंगुलर verb का ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे सिंगुलर verb कौन से हैं, यहाँ पे सिंगुलर verb हमारा सर is हो जाएगा, either of the two is acceptable.
नेक्स्ट सर हैज़ भी तो सिंगुलर है, तो हैज़ के साथ verb की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, या तो हैज़ का यूज़ जब हम लोग हमारे पास कुछ होता है उस सेंस में करते हैं, ऐसा कोई यहाँ पे सेंस नहीं आ रही है। Question number 16, the doctor suggested the patient, doctor ने पेशेंट को सजेस्ट किया, एडवाइस दिया, take a vaccine, take a vaccine की वैक्सीन तुम्हें लेना चाहिए, सुई लेनी चाहिए। टेक, टेक verb की कौन सी फॉर्म है सर? फर्स्ट फॉर्म है। यहाँ पे दिख रहा है आपको वॉज, वॉज के बाद आपकी verb की फर्स्ट फॉर्म नहीं आती, या तो वॉज के बाद पैसिव में रहती तो verb की थर्ड फॉर्म, ना तो verb में हम आईएनजी लगाते, मतलब सर हमारी ये तो रॉन्ग हो गई, ये तो चलेगी नहीं। तो विल हो सकती है, शुड हो सकती है, या कैन भी हो सकती है। तो doctor suggested the patient will take a vaccine, नहीं, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा शुड, क्योंकि जब भी याद रखेंगे किसी को कोई एडवाइस देना हो, सजेशन देना हो, तो हम वहाँ पे शुड का यूज़ करते हैं या तो मस्ट का यूज़ करते हैं। Question number 17, the dash you sorry dash you mind standing up for a moment, यदि आप बुरा ना माने तो क्या एक क्षण खड़े हो सकते हैं। ध्यान रखेंगे जब भी हमें किसी से कोई रिक्वेस्ट करना हो, ध्यान रखेंगे क्या करना हो, रिक्वेस्ट करना हो, विनती करना हो, तो हम उस कंडीशन में ज़्यादा विनम्रता के साथ अगर रिक्वेस्ट करना है तो हम वुड का प्रयोग करते हैं। क्या चीज़ का प्रयोग करते हैं? वुड का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। यदि वुड ना रहे सेंटेंस में, ध्यान रखेंगे यदि वुड ना रहेगा तो हम कैन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यदि वुड ऑलरेडी है दिया हुआ यहाँ पे, वुड है ही, तो हम यहाँ पे कैन का यूज़ नहीं करेंगे। एक मिनट, तो यहाँ पे हम कैन का यूज़ ना करके हम बिल्कुल यहाँ पे वुड का ही यूज़ करेंगे। Would you mind standing up for a moment, I hope समझ पा रहे होंगे। Question number 18, he dash if we had taken our food. आप देखेंगे यहाँ पे यह सेंटेंस जो है आपकी नैरेशन आपने पढ़ा होगा, तो नैरेशन में होती है एक डायरेक्ट स्पीच और एक होती है इनडायरेक्ट स्पीच। तो आपने यदि नहीं पढ़ा, यदि आपको डाउट हो तो आप मुझे बता दें, मैं आपको अगली जो वीडियो क्लासेस होगी मैं नैरेशन या जो भी आप चाहते हैं ग्रामर का टॉपिक मैं उसे ला दूंगा। यहाँ पे नैरेशन की वजह से जो है इफ़ लग गया है, जबकि नैरेशन में आपने पढ़ा होगा इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम बनाते हैं तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह पे हम इफ़ का यूज़ करते हैं। जैसे ही आस्क्ड, he said करके बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह से हम भी यहाँ पे यूज़ करेंगे। दूसरी चीज़ बता देता हूँ मैं, यहाँ पे हैड लिखा गया। हैड क्या है सर? हैड जो है हमें पास्ट को इंडिकेट करता है, बीती बातों को। और मैंने आपको पहले भी बताया यदि एक सेंटेंस में कोई पास्ट की verb आ गई है तो जो दूसरी verb आएगी वो अभी पास्ट की ही verb आएगी। तो यहाँ पे हमारा आस्कड ही हमारा सही हो जाएगा। ही आस्क, क्योंकि आस्कड भी हमारा क्या है सर, पास्ट की ही verb है। हैड आस्क नहीं लगा सकते हैं, एक ही साथ परफेक्ट के दो verb हम यूज़ नहीं कर सकते। हाँ, आस्क सर प्रेजेंट में है, will ask future में है, इसी वजह से हमारे ये दोनों वर्क नहीं करेंगे। Question number 19, when Radha dash back she will sleep. जब राधा वापस आई वह सो चुकी रहे, वह सो जाएगी, ऐसा सेंटेंस कह रहा है। तो हम समझेंगे यहाँ पे जब एक वर्ड होती है कंडीशनल वर्ड, कंडीशनल सेंटेंस आपको कभी भी दिखती है, जैसे कि कंडीशनल सेंटेंस में आपको कौन-कौन वर्ड्स यदि कुछ वर्ड ऐसे या दिख जाए जो सेंटेंस if से शुरू हो, अनलेस से शुरू हो, व्हेन से शुरू हो, टिल, अनटिल, ये सारे वर्ड यदि आपको किसी सेंटेंस में दिख जाए, ध्यान से सुनिएगा, ये सारे वर्ड किसी सेंटेंस में आपको दिख जाए तो उस सेंटेंस में दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट आपके सिंपल प्रेजेंट में होंगे, ध्यान समझिएगा, एक पार्ट जो होंगे वह आपके सिंपल प्रेजेंट Tense में यूज होंगे और दूसरी पार्ट जो होगी वह फ्यूचर में यूज होगी। अब यहाँ पे देखेंगे विल लग गया, मतलब ये सर फ्यूचर में हो गया, मतलब ये पार्ट किसमें होनी चाहिए, प्रेजेंट Tense में होगी। प्रेजेंट Tense कैसे होगा, तो प्रेजेंट Tense बनाने के लिए, सिंपल प्रेजेंट Tense बनाने के लिए सर verb की फर्स्ट फॉर्म या verb की फिफ्थ फॉर्म यूज करते हैं हम लोग। मतलब व्हेन राधा, राधा सिंगुलर है तो राधा के साथ हम कम्स का यूज करेंगे, कम नहीं लगाएंगे। केम सर verb की सेकेंड फॉर्म है इसीलिए रॉन्ग हो जाएगी। हैज कम का कोई सेंस नहीं है सर, will come future की बात हो रही है, दो फ्यूचर एक साथ यूज हम नहीं करेंगे। तो when Radha comes back she will sleep, बस आपको ये इतना ही ध्यान रखना है, when, if, unless, till. और आपके एग्जाम में ये से क्वेश्चन एक न एक जरूर पूछ लिए जाते हैं। Next question number 20, you dash not go to attend the meeting, तुम्हें मीटिंग अटेंड करने के लिए नहीं जाना जो भी है। तो you can not go to attend the meeting हो सकता है, कैन लग सकता है क्या, मे बी देख लेते हैं। You need not, you may not या you would not. Sir would तो नहीं लगेगा, क्यों नहीं लगेगा मैं आपको पहले बता दूं, क्योंकि सर यहाँ पे वुड का यूज़ हम लोग पास्ट में करते हैं या तो पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए कर लेते हैं, तो इस वजह से वुड का यूज़ नहीं करेंगे। मे का यूज़ हम लोग करते हैं पॉसिबिलिटी, संभावना बताने के लिए, जैसे it may rain today, आज वर्षा हो सकती है, तो संभावना तो हमें बताना नहीं। कैन तुम नहीं जा सकते, सर कैन का यूज़ जो है हम लोग करते हैं पावर को बताने के लिए या किसी की अंदर एबिलिटी है जो योग्यता है उसको बताने के लिए। जैसे तुम इस बुक को पढ़ सकते हो, you can read this book, तुम तैर सकते हो, you can swim, तुम पेड़ पर चढ़ सकते हो, you can climb a tree. तो जब भी किसी के अंदर की शक्ति को बताना हो या योग्यता को बताना हो तो कैन का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमारा सही होगा need, you need not go to attend the meeting. I hope आपको ये 20 क्वेश्चन समझ आए होंगे। Next, I dash dance classes, मुझे डांस क्लास में क्या है, I dash not enjoy. ध्यान रखेंगे नो एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसा एडवर्ब है जो हमेशा अपने साथ हेल्पिंग verb लेता ही लेता है। विथआउट हेल्पिंग verb नो का यूज़ कहीं नहीं होता है। सर not यहाँ पे तो हेल्पिंग verb नहीं लगी गई है, जिस वजह से ये गलत हो गया। आई के साथ डजेंट हम यूज़ नहीं करते हैं। सर I के साथ do not तो यूज़ कर सकते हैं, आई के साथ एम भी यूज़ कर सकते हैं। तो क्या I am not enjoying dances, dance classes, दोनों में सब कौन सा सही होगा? मैंने आपको बताया जब तक आपको सेंटेंस में ये निश्चित न कर दे कि यह सेंटेंस कॉन्टिन्यूअस में, तब तक हम कॉन्टिन्यूअस के रूल को फॉलो नहीं करेंगे। यदि आपको लिखा होता है present, at this moment, now, nowadays, तो हम ज़रूर लगा देते I am not enjoying. लेकिन ऐसी कोई बात अगर नहीं लिखी जाती है तो यह हमारे प्रेजेंट के आदत को बताता है, हैबिट को बताता है, जिस वजह से हमारा यहाँ पे सही होगा I don't enjoy dance classes, मुझे डांस क्लासेस एंजॉय नहीं, मुझे उसमें अच्छा नहीं लगता। Next question number 22, what dash you been doing, तुम क्या कर रहे हो। डब्ल्यू एच की कभी भी कोई वर्ड आपको दिख जाए तो डब्ल्यू एच के बाद हेल्पिंग verb लगाना बिल्कुल ना भूले। और यहाँ भी आपके साथ हेल्पिंग verb ही है। पहले तो verb को देखिए, यहाँ पे लिखी गई डूइंग, डूइंग verb की फोर्थ फॉर्म, मतलब verb की I N G form लिखी गई है, बीन लगी हुई है। तो ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर होता है सर? ऐसा होता है सर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे देखेंगे what was, was के साथ सर बीन नहीं लगता है, विल के साथ सर बीन नहीं लगाएंगे, what have, बिल्कुल सर you plural है, यू के साथ हम हैव का यूज़ कर सकते हैं, शुड के साथ भी हम यहाँ पे बीन का यूज़ नहीं करते हैं। तो what have you been doing. Next question number 23, we dash to cinema last night, हम लोग पिछली रात, कल की रात कहाँ गए थे? सिनेमा देखने के लिए गए थे। अब सर यहाँ पे क्या है, फिर मैं आपको यहाँ पे कुछ ट्रिक बता रहा हूँ, आपको कुछ वर्ड्स याद रखने हैं। कभी भी ये वर्ड आपको दिख जाए यस्टरडे, लास्ट लगा के कोई भी word, last day, last month, last night, last week, last year, कुछ भी दिख जाए, या प्रीवियस लगा के कोई वर्ड दिख जाए, कोई सेंटेंस दिख जाए, तो वह पूरी इंग्लिश में ध्यान रखेंगे। ये तीनों वर्ड में से कुछ भी आपको दिख जाए तो हमेशा उसके सेंटेंस में जो verb होगी वह सेकेंड फॉर्म में होगी, मतलब ये सेंटेंस पास्ट की ओर चली जाएगी। हम लोग कल रात सिनेमा देखने के लिए गए, तो यहाँ पे हमारा सही जो होगा, यहाँ पे सेकेंड फॉर्म जो है verb की वो हमारी वेंट हो जाएगी। We went to cinema last night. I hope समझ पा रहे होंगे। Next question number 24, did you remember dash the letter, क्या तुम्हें याद था लेटर को भेजना, पोस्ट करना। सर did, did के साथ मैंने आपको एक और साथ ही साथ रूल बता दूं, कभी भी आपको दिख जाए do, does और डिड, तो इसके बाद हमेशा और हमेशा आप verb की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ करेंगे। आप लोग भी अपने नोटबुक में लिखते जाए साथ साथ, यदि नहीं लिख रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को दो बार ज़रूर देखें, जिससे आपको याद हो जाएगी। तो did you remember, तो डिड के साथ हम verb की फर्स्ट फॉर्म रिमेंबर आ चुकी है। तो क्या तुम्हें याद है, क्या याद है? लेटर को भेजना, पोस्ट करना। पोस्ट भी सर एक verb ही है, ये सारी भी verb की फॉर्म लिखी गई है। तो एक सेंटेंस में हम डबल verb का कभी यूज़ नहीं कर सकते हैं। और इस तरह की जब कंडीशन बन जाए, इस तरह की सिचुएशन आ जाए कि हमें दो verb यूज़ करना हो, तो सर हम जो दूसरी verb यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं इन्फिनिटिव की तरह। इन्फिनिटिव कैसे बनता है सर? तो टू में हम verb की फर्स्ट फॉर्म यूज़ कर देंगे। तो did you remember to post the letter, I hope समझ रहे होंगे। Question number 25, he used to dash in the country. Used to का प्रयोग हम लोग उस बात को बताने के लिए करते हैं जो हम पहले किया करते थे। और पूरी तरह से ये कहूँ तो यूज्ड टू का प्रयोग हम पास्ट की आदतों को बताने के लिए करते हैं। वह इस देश में रहा करते थे। यूज्ड टू, यूज्ड टू भी एक मॉडल्स है और मैंने बताया था मॉडल्स के बाद हमेशा सर verb की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। यहाँ पे हैड लिव्ड लगा हुआ है, नहीं यूज़ होगा। Will live लगा हुआ है, नहीं यूज़ होगा। लिव्ड भी नहीं यूज़ होगा। हमारा सही हो जाएगा यहाँ पे live. He used to live in the country. वह कहाँ रहते रहा करते थे? तो इस देश में रहा करते थे। जिस वजह से हमारा किस यहाँ पे यूज टू, नीड, डेयर, ये सारे वर्ड्स आपको ध्यान रखने हैं। मॉडल्स दिख जाएंगे, हम verb की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। Question number 26, he went dash in the river nearby. वह गया बगल की नदी में मछली को लाने के लिए। He went fish in the river, नहीं, he went, went already verb की सेकेंड फॉर्म लग गई है। फिश एक नाउन की तरह भी यूज होता है और फिश verb की तरह भी हो जाता है। फिश मतलब मछली आप लोग समझ पा रहे होंगे, और फिश का मतलब ये भी होता है मछली पकड़ना भी। तो यहाँ पे सर ये नाउन की तरह यूज हो रहा है। Fishing, he went fishing in the river नहीं होगा। He went for fish, क्या हुआ नदी में मछलियों के लिए गया? नहीं, मछलियों के लिए नहीं, मछलियों को लाने के लिए गया है। तो मैंने आपको तुरंत बताया जब एक सेंटेंस में मुझे दो verb की जरूरत हो, वेंट ऑलरेडी verb है, हमें दूसरी verb चाहिए, तो हम वहाँ पे टू प्लस verb की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। He went to fish in the river nearby. Nearby का मतलब होता है बगल के। Question number 27, dash to London by train yesterday. आपको दिख गया यहाँ पे यस्टरडे, जैसे yesterday, last day, previous day दिख जाए, बस आपको पास्ट वाले verb की सेकेंड फॉर्म यूज़ करना है। सर यहाँ पे तो verb की सेकेंड फॉर्म लिखी गई है वेंट, ये हो सकती है क्या? यहाँ भी सेकेंड फॉर्म लिखी गई है वेंट, हो सकती है क्या? देखेंगे, पहले आप ध्यान से समझें। Did Shalini went, मैंने आपको एक और फिर इससे पहले भी बताया था कि do does did लग जाएगा तो उसके बाद हम verb की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, क्योंकि did already past को ही बता रहा है, तो हम यहाँ पे दोबारा से ये काहे बताएंगे पास्ट को, क्यों बताएंगे वेंट लिख करके, इस वजह से हमारा did Shalini went गलत लिखा गया है। Did Shalini हमारा गो यहाँ पे सही हो जाएगा। Did Shalini go to London by train yesterday. Next question number 28, अनफेवरेबल सीजन डैश क्रॉप, मतलब जो अनफेवरेबल सीजन, जैसे कि अभी बरसात की मौसम जो न चाहते हुए आ गई, ये भी आजकल बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, ये क्या है, अनफेवरेबल है। ये क्या करती है, क्रॉप को, फसल को क्या करती है, क्षति करती है। यहाँ पे एक वर्ड बहुत कंफ्यूजन कर जाता है, एफेक्ट्स और इफेक्ट्स। तो यहाँ पे समझेंगे, यहाँ हमारा सही जो आंसर होगा वो एफेक्ट्स होगा। ऐसा क्यों सर, इफेक्ट क्यों नहीं होगा? सर इफेक्ट जो है यह एक नाउन की तरह यूज़ होता है और हमें यहाँ पे एक verb की ज़रूरत है, क्योंकि ये हमारा एक पूरा तरह से सब्जेक्ट है। अनफेवरेबल सीजन्स एक मौसम की नाम है, मतलब मैंने बता रहा जो न चाहते हुए जो मौसम आती है वो प्रभावित करती है। किसको प्रभावित करती है? फसल को। मतलब यहाँ पे एक verb की ज़रूरत है और हमें सीजन, मतलब ये सिंगुलर नाउन है तो एफेक्ट्स में हमें verb में एस लगाना पड़ जाएगा। इस वजह से हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। Next question number twenty nine, what time, कौन से समय द ट्रेन लीव्स, ट्रेन जाएगी। तो देखेंगे डब्ल्यू एच जैसे ही आपकी वर्ड आती है तो हेल्पिंग verb आना अनिवार्य है। हेल्पिंग verb के बिना डब्ल्यू एच वाले वर्ड बनेंगे ही नहीं। तो द ट्रेन लीव्स, इसमें सर कोई हेल्पिंग verb नहीं लिखी गई, रॉन्ग हो जाएगी। What time leaves the train, इसमें भी कोई हेल्पिंग verb नहीं, रॉन्ग हो जाएगी। What time is the train leaving, कौन से टमे, समय में ट्रेन चल रही है, ऐसा तो नहीं। जब तक मैंने आपको बताया कॉन्टिन्यूअस का कोई आपको now at present ना मिले आप ना यूज़ करेंगे। हमारे यहाँ पे सही होगा what time does the train leave, कौन से समय में ट्रेन जाएगी, जिस वजह से हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर सही हो जाएगा। Next question number thirty, the great scholar and poet dash died, महान विद्वान और कवि मृत्यु को प्राप्त हो गए। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया होगा, ये भी Subject verb Agreement में मैंने पढ़ाया है कि जब यहाँ पे एंड से जो दो नाउने जुड़ जाए तो हम प्लूरल verb यूज़ करते हैं, लेकिन एंड के पहले यदि एक ही आर्टिकल द ग्रेट स्कॉलर, महान विद्वान और कवि, पोएट, पोएट के पहले क्या आर्टिकल द लगी गई है? स्कॉलर के पहले जैसे द लग गया है, कवि के पहले क्या द लगा गया? नहीं लगाया गया। मतलब ये एक ही व्यक्ति की बात हो रही है कि एक ही व्यक्ति जो स्कॉलर भी थे और जो पोएट भी थे, जो कवि भी थे, वही मरे हैं। मतलब सिंगुलर की बात हो रही है और सिंगुलर की बात हो रही है, जिस वजह से हम यहाँ पे सिंगुलर verb हम हैज़ का यूज़ करेंगे, यहाँ पे हैव का यूज़ ना कर दे। अगर यहीं पे मैंने लिख दिया होता the great scholar and the poet, मतलब स्कॉलर कोई और है, पोएट कोई और है, दोनों अलग-अलग की बात हो रही है, तो ऐसा नहीं है यहाँ पे कोई एक ही व्यक्ति की बात हो रही है। Question number thirty one, she danced on the stage, वह कहाँ पे डांस की? स्टेज पर डांस की। सर ये क्वेश्चन टैग की क्वेश्चन है, आपने अपने बुक में जरूर पढ़ा होगा क्वेश्चन टैग।
तो इस क्वेश्चन टैग को कैसे बनाया जाता है मैं आपको बता दूँ। जब इस तरह का एक सेंटेंस आपके पास लिखा होता है, यदि यह सेंटेंस पॉजिटिव में है, मतलब इसमें नॉट नहीं लगा हुआ है, तो आपको आगे वाले सेंटेंस में नॉट लगाना है। यदि इस सेंटेंस में पहले से नॉट लगा हुआ है तो आपको आगे आने वाले सेंटेंस ये जो ब्लैंक होगा इसमें नॉट हटा देना है। कैसे देखेंगे? डांस, डांस्ड क्या है सर? verb की सेकेंड फॉर्म है, मतलब ये पास्ट को इंडिकेट कर रहा है। तो पास्ट को इंडिकेट करने वाले यहाँ पे कौन से verb हो रहे हैं सर? क्या वॉन्ट सी होगा या कांट सी, डिडंट सी या will see? पहला तो यहाँ पे आपको बता दूँ will see तो होने से रहा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सर नेगेटिव में हमें चाहिए आगे, क्योंकि डांस्ड ऑन द स्टेज ये तो पॉजिटिव में, तो हमें इसे नेगेटिव में लाना है, तो यहाँ पे नेगेटिव मतलब नॉट लगाना है, तो नॉट वाले ये तीनों ऑप्शन इसी में से कोई ना कोई एक हो जाएँगे। तो कांट सी, डिडंट सी या वॉन्ट सी, डांस्ड सर verb की सेकेंड फॉर्म है और उसी के जो अकॉर्डिंग जो हमारा verb यहाँ पे सही यूज होगा वह हमारा हो जाएगा didn't see. Question number 32, I always dash the car twice a week. मैंने बताया था आपको रूल शुरू में ही, ऑलवेज, नेवर, रेयरली, सेल्डम, ये सब वर्ड कभी भी दिख जाए, मतलब मैं हमेशा सप्ताह में दो बार अपनी कार को क्या करता हूँ, साफ करता हूँ। आई सिंगुलर verb है तो आई के साथ क्या यूज़ करेंगे, I washes the car twice a week, मैं कार को धोता हूँ दो बार सप्ताह में। Next question number 33, last year, last दिख गया ना आपको, जैसे लास्ट दिख गया मतलब आपको समझना है, लास्ट जैसे देखने से हमें समझ लेना है कि सर इस सेंटेंस में जो है हमें कोई ना कोई verb की सेकंड फॉर्म ही लगानी है। Last year my English course dash twenty lessons, पिछले साल मेरे इंग्लिश के कोर्स में 20 लेसन थे, तो क्या इंक्लूड्स होगा? नहीं सर, ये तो प्रेजेंट की बात हो रही है, will include sir future की बात हो रही है, इंक्लूडेड बिल्कुल हो जाएगा सर क्योंकि तो सेकेंड फॉर्म है, इंक्लूडिंग नहीं होगा। Next question number 34, they dash in the street for twenty years, वे इस गली में रहते हैं 20 वर्षों से। मैंने आपको तो बताया होगा फोर या सिंस दिख जाए, जैसे ही दिख जाए आपको फोर या सिंस, मतलब आप हमेशा समझ ले वहाँ पे या तो have has और have has के साथ बीन और प्लस भी फोर ही यूज होगा verb की I N G. They plural है, दे के साथ सर हम have use करेंगे। सर यहाँ पे शायद मैंने ऑप्शन गलत रख दिया है, they will have lived नहीं, they have lived, अच्छा नहीं सर ऑप्शन बिल्कुल सही लिखी गई है, they have lived, यहाँ पे हमारा ये भी सही होगा क्योंकि इस पर कॉन्टिन्यूअस में इस तरह की जब सेंटेंस आती है जिसमें फोर या सिंस लगी हो तो उसमें हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट का भी यूज़ कर लेते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का भी यूज़ हो जाता है। इस चीज़ को आप कंफ्यूजन में ना रखें, याद रखेंगे जब इस तरह की बातें जो हमें कोई काम जो पहले समय से हो रही है और अभी भी चल रही है और आगे तक चलेगी तो इस तरह के सेंटेंस को हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट में भी लिख लेते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में भी।
Next and last question, would you like dash to the market, क्या आप बाज़ार जाना पसंद करते हो? तो वुड you like, तो वुड देखेंगे मॉडल्स, और मॉडल्स का यहाँ पे verb की फर्स्ट फॉर्म लाइक ऑलरेडी आ चुकी है और यहाँ पे हमें दूसरी verb की ज़रूरत है वुड, वुड मॉडल्स, मॉडल्स का verb की फर्स्ट फॉर्म लाइक पसंद करना आ गई है। तो हमें यहाँ पे दूसरी verb अगर जब चाहिए तो हमें, मैंने आपको बताया सर वहाँ पे हम टू प्लस वी वन का यूज़ करेंगे और इस तरह से हम लोग to go, would you like to go to the market हमारा सही हो जाएगा। I hope ये आपके 35 क्वेश्चंस क्लियर होंगे। आपको ये सारे क्वेश्चंस आपके लास्ट ईयर एग्जाम्स में पूछे गए सभी क्वेश्चंस हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you for watching my video.